Hello friends, मेरा नाम है विपुल और आप मुझे देख रहे हैं fact to fact में। सो फ्रेंड्स, मैं आपका स्वागत करता हूं fact to fact के अंदर। और फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वर्ल्ड की टॉप नाइन deepest lakes के बारे में। तो फ्रेंड्स, आज इसकी वीडियो में हम पूरा यही डिस्कस करेंगे। सो फ्रेंड्स, टॉप नाइन को डिस्कस करने से पहले हम ये जान लेते हैं कि भाई लेक हमारा होता क्या है। फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी को पता है, हमारी जो ग्लेशियर्स होते हैं, यानी जो हमारे बर्फीले पहाड़ होते हैं, तो जब वहाँ से पानी पिघल कर नीचे आता है तो वहाँ पर जब बड़े बड़े गड्ढों में पानी जमा हो जाता है तो वो हमारे छोटे तालाब बनते हैं। और उन छोटे तालाब बनने के बाद में जब वो बड़े हो जाते हैं, उनके अंदर बहुत ज़्यादा पानी इकट्ठा हो जाता है और वो जो छोटा गड्ढा है वो बड़े गड्ढे में बदल चुका होता है, तो वो हमारी लेक कहलाती है। सो फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी लेक का फॉर्मेशन होता है। सो फ्रेंड्स, फिर बढ़ते हैं अपनी लिस्ट की ओर। तो हम नंबर नाइन पर आती है हमारी क्रेटर लेक। सो फ्रेंड्स, ये हमारी क्रेटर लेक है और ये हमें यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर देखने को मिलती है और इसकी जो डेप्थ है वो है पाँच सौ बानवे मीटर्स की इसकी गहराई है। और फ्रेंड्स, ये हमें यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर देखने को मिलती है। सो फ्रेंड्स, चलिए फिर बढ़ते हैं हमारी टॉप एट की ओर। हमारे एटवें नंबर पर जो आती है उसका नाम है Grand Slave Lake. So friends, जो हमारी ग्रैंड स्लेव लेक है ये हमें कनाडा के अंदर देखने को मिलती है और इसकी जो डेप्थ है वो सिक्स हंड्रेड फोर्टीन मीटर की है। सो फ्रेंड्स, ये भी काफ़ी बढ़िया लेक है, आप चाहे तो इसे विजिट कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, फिर बढ़ते हैं अपनी टॉप सेवन की ओर। और नंबर सेवन पर आती है हमारी लेक यस्क। इस हमारी लेक का नाम है लेक यस्क। सो फ्रेंड्स, इसकी जो डेप्थ है वो सिक्स हंड्रेड सिक्सटी एट मीटर की है और ये हमें ताइनशान और माउंटेन्स ऑफ the Kazakhstan के बीच में देखने को मिलती है हमें ये। सो फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं अपनी लिस्ट की ओर। अब आते हैं हम नंबर सिक्स पर। नंबर सिक्स पर हमारी लेक आती है, उसका नाम है नायशा और ये हमें देखने को मिलती है हमें बॉर्डर्स ऑफ मोजाम्बिक, तंजानिया और मालविया, इन दोनों इन तीनों के बॉर्डर्स के बीच में हमें ये देखने को मिलती है। और इसकी जो डेप्थ है वो सेवन हंड्रेड सिक्स मीटर्स की है। सो फ्रेंड्स, फिर बढ़ते आगे नंबर फाइव पर आती है हमारी ओ हिगिन्स, या फिर आप इसको सैन मार्टिन लेक भी कह सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसकी जो डेप्थ है वो eight hundred thirty six metre की इसकी डेप्थ है और ये हमें पैटागोनिया के अंदर देखने को मिलती है। सो फ्रेंड्स, फिर चलिए बढ़ते हैं अपनी लिस्ट की ओर। हम आगे आ चुके हैं और अब आते हैं हम नंबर फोर पर। नंबर फोर पर हमारी जो लेक आती है उसका नाम है लेक वॉस्टॉक। और दोस्तों, ये लेक जो है बहुत ही ज़्यादा इसकी स्पेशलिटी है ये है कि ये हमें एंटार्क्टिका में देखने को मिलती है और ये चार किलोमीटर अंदर है, मतलब चार किलोमीटर की बर्फ़ की परत है और उसे खोदने के बाद हमें तब जाके लेक मिलेगी। और ये जो लेक है इसकी गहराई है nine hundred metres. So friends, अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो आपको पहले बर्फ़ के करीब चार किलोमीटर नीचे जाना पड़ेगा, फिर आपको ये लेक देखने को मिलेगी। सो फ्रेंड्स, ये हमें एंटार्क्टिका में देखने को मिलती है। चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अपनी नंबर तीन की ओर। नंबर तीन पर हमारी कैस्पियन सी या फिर कैस्पियन लेक भी आप इसे बोल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये हमें सेंट्रल एशियन स्टेपी में देखने को मिलती है और ये हमारा ऑयल प्लेटफॉर्म है, यहाँ से हम ऑयल निकालते हैं। और ये हमारी one thousand twenty five metres इसकी जो डेप्थ है वो इतनी है। और फ्रेंड्स फिर चलिए बढ़ते हैं अपनी लिस्ट की ओर। सो फ्रेंड्स नंबर टू पर आती है हमारी लेक तंगनयिका। और फ्रेंड्स इसकी जो डेप्थ है वो है one thousand four hundred thirty six metre इसकी डेप्थ है। और ये हमें देखने को मिलती है बॉर्डर्स ऑफ जाम्बिया, बुरुंदी और ये हमें तंजानिया, इन तीनों के बॉर्डर पे हमें ये देखने को मिलती है। सो फ्रेंड्स चलिए फिर बढ़ते हैं अपने नंबर वन की ओर। तो नंबर वन पर आती है हमारी लेक बैकाल। सो फ्रेंड्स ये सबसे गहरी लेक है और इससे कोई भी गहरी लेक नहीं है पूरी अर्थ के ऊपर। और इसकी जो डेप्थ है वो one thousand six hundred twenty metre है और ये हमें रशिया के अंदर देखने को मिलती है। और ये पच्चीस मिलियन ईयर्स अगो पुरानी है, यानी ये पच्चीस मिलियन साल पुरानी है। सो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हमने ये देखा लेक्स के बारे में। सो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना।
लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूं, पूरा साल मेहनत करता हूं आपके लिए बेटा। ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा। लाइक ठोकी दबा के।